हाय, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो कि प्रखंड स्तर पे भर्ती होना चाहते हैं, तो उनके लिए जो है बहुत ही अच्छा खुशखबरी है, क्योंकि अभी अभी देखेंगे तो शिक्षा विभाग के द्वारा प्रखंड स्तर पे KRP के पदों पे भर्ती को लेकर ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इसमें कमाल की बात यह है कि बिहार के आप किसी भी ज़िले से आते हैं तो आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि बिहार के सभी ज़िलों में ऑलमोस्ट यहाँ पे भर्ती निकाली गई है और इसके साथ ही साथ इसका जो ऑनलाइन आवेदन है उसको भी शुरू कर दी गई है। इसमें जो है किसी प्रकार की कोई भी आपका एग्जाम नहीं होगा और ना ही कोई एप्लीकेशन फ़ी आपको देना है। पूरी तरह से जो है ऑनलाइन प्रोसेस है, ऑनलाइन आपको फॉर्म को भरना है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि KRP क्या होते हैं, आपको जो है इसके तहत किस तरह से ऑनलाइन आवेदन करना है, कब से लेकर कब तक आवेदन आप कर सकते हैं और साथ ही साथ इनके लिए क्वालिफिकेशन क्या रखे गए हैं। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है पोर्टल को लाइव कर दिया गया है, जिसके माध्यम से अगर आप भी प्रखंड लेवल पे KRP के पदों पे भर्ती होना चाहते हैं तो अपना जो ऑनलाइन आवेदन है कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने से पहले आपको पता होनी चाहिए कि इन पदों पे जो है कौन लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, किस तरह से आपका सिलेक्शन होगा, कितना आपको पेमेंट मिलेगा और साथ ही साथ कब से लेकर जो है कब तक आप फॉर्म को भर पाएंगे। तो सभी चीज़ों को हम इस वीडियो में कवर करेंगे, तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर ज़रूर देखेंगे। सबसे पहले यहाँ पे इनका जो नोटिफिकेशन है, जैसे कि यहाँ पे शॉर्ट नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पे जो है डिटेल्स नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि यहाँ पे जो डिटेल्स नोटिफिकेशन है इसको यहाँ पे पढ़ना है और समझना है कि इसमें जो है कौन लोग फॉर्म को भरेंगे, किस तरह से सिलेक्शन होगा और किस तरह से आपका क्या होने वाला है। तभी जो है फॉर्म को अप्लाई करेंगे तो आपके लिए बेहतर रहेगा। तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से इनका जो नोटिफिकेशन है खुल के आ जाएगा, जो कि शिक्षा विभाग जन शिक्षा निदेशालय के द्वारा जो है ये सूचना जारी किया गया है। इसमें आप देखेंगे तो इन्होंने बताया हुआ है कि जो भी महादलित या फिर दलित एवं अल्पसंख्यक अति पिछड़ा वर्ग अक्षर आंचल योजना के तहत जो भी आप सभी जानते हैं कि टोला सेवक आप उनको कह सकते हैं या फिर जो तालमी मरकज होते हैं, जो केंद्र चलाए जा रहे हैं जिसके माध्यम से बच्चों को उत्थान के लिए काम किया जा रहा है, तो उस तरह के जो भी केंद्र है ना, उस केंद्र का अनुसरण करने के लिए ही आपका भर्ती होगा, जो कि आप प्रखंड स्तर पर काम करेंगे और आपका नाम रहेगा KRP, मतलब कि के रिसोर्स पर्सन। इनका काम यही होगा कि जो भी उनके अंतर्गत टोलों में जो तालमी मरकज केंद्र है या फिर शिक्षक सेवकों का केंद्र है, उनको जो है देख सकते हैं कि यहाँ पे अनुसरण करना ही आपका काम होगा। और ये जो है पूरी तरह से आपका एक तरह से मान के चल सकते हैं कि आपका नियमित भर्ती नहीं होने वाला है। हालांकि काम आप 60 वर्षों तक करेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन आपका जो है पूरी तरह से सरकारी जॉब नहीं होगा, ठीक है, नियमित आप नहीं माने जाएंगे। इसमें जो है आपको 20 दिन का ही काम करना है, यानी कि 20 दिन ही अनुसरण करना है और उसके लिए आपको प्रतिदिन 500 रुपया जो है यहाँ पे जोड़ कर दिया जाएगा। तो इस तरह से 20 दिन का जो है 10,000 रुपये आपको अधिकतम यहाँ पे हर महीने भत्ता कह लीजिए, सैलरी कह लीजिए, आपको देखने को मिलेगा।
अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि अगर आप भी जो KRP हैं वो बनना चाहते हैं तो आपके पास क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग उन्होंने बताया हुआ है कि अगर आपने किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक कंप्लीट कर लिया हुआ है या फिर उसके बराबर आपने कोई उपाधि हासिल कर लिया हुआ है तो आप यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। उम्र की हम बात करें तो 21 वर्ष से लेकर 45 वर्ष के बीच में आपका उम्र है तो फॉर्म को भरेंगे। यहाँ पे जो भी प्रतिबोधन का अनुभव रखने वाले लोग होंगे उनको जो है 5 वर्ष का छूट भी यहाँ पे देखने को मिलेगा। और उम्र की जो गणना होगी 1 जनवरी 2024 के आधार पे आपका की जाएगी। बाकी यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है कि इसमें जो है स्वयं सेवक या फिर कोई व्यक्ति जो कि इच्छुक है आवेदन करना चाहता है आवेदन कर सकता है, कोई भी दिक्कत नहीं है। बाकी आपका जो मुख्यालय होगा प्रखंड कार्यालय ही होगा, यानी कि प्रखंड कार्यालय के अंतर्गत ही आप काम करेंगे और आपके अंतर्गत जो भी टोलों में आपका तालमी मरकज का केंद्र है, शिक्षा सेवक का केंद्र है, उसका जो अनुसर्वर है वही आपको करना होगा, ठीक है। जैसे कि क्रियान्वयन हो गया, अनुसर्वर हो गया, मूल्यांकन हो गया, प्रशिक्षण हो गया, प्रतिवेदन हो गया, वो तैयार करने की दक्षता, नेतृत्व करने की क्षमता आपके पास होनी चाहिए, तो आप जो है KRP के पदों पे आवेदन कर सकते हैं, KRP बन सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये भी बात बोला गया है कि ये जो है भर्ती जो है ना संपूर्ण जिले के लिए निकाली गई है। बिहार में जितने भी जिले हैं उन सब जिलों में भर्ती निकाली गई है। तो जिस जिले से आप आते हैं उसी जिले का स्थायी निवासी होनी चाहिए, तभी जो है आप फॉर्म को भरेंगे। ऐसा नहीं है कि आप आते हैं किसी और ज़िले से और आवेदन कर देते हैं किसी और ज़िले के लिए तो आप उस पर भर्ती नहीं हो पाएंगे, आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे जिस ज़िले से हैं उसी ज़िले के माध्यम से आपको आवेदन करना होगा और पूरी तरह से जो है ऑनलाइन आवेदन आप कर सकते हैं, ठीक है। और इसके लिए आपको जो है जो आपका निवास प्रमाण पत्र है वो भी आपको अंचल अधिकारी से बनवा कर देना होगा कि हम उसी जिला के निवासी हैं। फिर यहाँ पे नीचे आएंगे तो इन्होंने बताया हुआ है कि वैसे कर्मी जो किसी अन्य संस्थान विभाग में कार्य कर रहे हैं वो जो है इन पदों पर आवेदन नहीं कर सकते हैं। और साथ ही साथ इन्होंने भी बताया हुआ है कि जो भी अभ्यर्थी हैं उनको मोबाइल कंप्यूटर का जो सूचना आदान प्रदान करना होता है वो उनको जानकारी होनी चाहिए और साथ ही साथ उनके पास एंड्रॉयड स्मार्टफोन होनी चाहिए जिसके माध्यम से वो सारे काम को करेंगे। बाकी आपका जो सिलेक्शन होगा मेधा सूची के आधार पे होगा, किसी प्रकार की कोई भी आपका एग्जाम नहीं होगा। जो भी आपका मैट्रिक, इंटर और स्नातक का अंक होगा उस पर ही आपका सिलेक्शन होगा। इसमें इन्होंने बोला हुआ है कि मान लीजिए जो भी आपका मैट्रिक, इंटर, स्नातक का जो परसेंटेज है, जैसे कि 45% तक है तो आपको 10 अंक मिलेगा, अगर 45 से लेकर 59% है तो आपको 20 अंक मिलेगा और 60% से अधिक है तो आपको जो है 30 अंक यहाँ पे मिलेगा और यही अंक जोड़कर जो है आपका मेधा सूची बनेगा, किसी प्रकार की कोई भी इसमें एग्जाम नहीं होगा। बाकी यहाँ पे बोला गया है कि अगर आपने पीजी कर रखा है या फिर उससे भी अधिक आपके पास शैक्षिक योग्यता है तो आपको जो है 10 अंक एक्स्ट्रा मिलेगा। और बाकी अगर आपके पास अनुभव है साक्षरता में तो आपको जो है प्रति वर्ष 5 अंक यानी कि अधिकतम जो है 40 अंक आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, जिस तरह से आप अपने अनुभव की जानकारी देंगे। बाकी यहाँ पे आएंगे तो इसमें कौन कौन से प्रमाण पत्र आपको लगाने हैं, फॉर्म को भरते समय जानकारी देना है। सबसे पहले तो मैट्रिक का जो प्रमाण पत्र होता है, अंक पत्र होता है, यानी कि मैट्रिक का सर्टिफिकेट और आपका मार्कशीट। फिर यहाँ पे इंटरमीडिएट का सर्टिफिकेट, मार्कशीट, उसके बाद स्नातक का जो है प्रमाण पत्र और यहाँ पे मार्कशीट आपको देना होगा। ये सारे डॉक्यूमेंट आपको देना होगा। साथ ही साथ अगर आपने पीजी की जानकारी दिया हुआ है तो उसका भी प्रमाण पत्र आपको देना होगा। उसके बाद आपको जो है एक निवास प्रमाण पत्र देना होगा जो कि अंचल अधिकारी के द्वारा इशू होनी चाहिए। अगर आप बीसी बीसी से आते हैं तो आपको जो अंचल अधिकारी द्वारा जो निर्गत क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र होता है, यानी कि एनसीएल होता है, जो कि बिहार सरकार से बना होना चाहिए, वो आपको देना होगा। एस सी एस टी है तो आपको जो है जाति प्रमाण पत्र देना होगा जो कि अंचल अधिकारी के द्वारा इशू होनी चाहिए। बाकी जो ई डब्ल्यू एस है उनको अंचल अधिकारी के माध्यम से अपना जो ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है बनवा कर देना होगा। इन्होंने बताया हुआ है कि मैट्रिक, इंटर, स्नातक और पीजी या फिर उसके बराबर जो भी आप क्वालिफिकेशन देंगे उसमें जो भी अंक होगा उसके परसेंटेज के आधार पे आपका जो है चयन किया जाएगा और उसी को जोड़कर जो है मेधा सूची तैयार की जाएगी। इसमें किसी प्रकार की कोई भी एग्जाम नहीं होगी। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो मेधा सूची है, जो भी आपके ज़िले के एनआईसी का पोर्टल है वहाँ पे जारी किया जाएगा। आपका पैनल बनेगा जिलावार और वहीं पे जारी किया जाएगा, जिसको आप चेकआउट कर सकते हैं। और इन्होंने बोला हुआ है कि उसमें किसी प्रकार की ऑब्जेक्शन करना है तो आपको जो है ऑब्जेक्शन करने का भी यहाँ पे मौका दिया जाएगा। तीन दिनों के अंदर जो है आप ऑब्जेक्शन भी कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि कुल जो है कितने पदों पे भर्ती होगी। तो भर्ती के रिगार्डिंग हम बात करें तो दो सौ उनहत्तर पदों पे आपका भर्ती होने वाला है, जो कि बिहार के सभी जिलों में होने वाला है। हम लिस्ट भी आपको नीचे दिखाएंगे, जिसमें देख सकते हैं कि जिलावार, कोटिवार की जानकारी यहाँ पे दी गई है। ठीक है, तो यहाँ पे आप आएंगे तो देख सकते हैं कि टोटल जो है यहाँ पे लिस्ट आपको उपलब्ध करवा दिया गया है। देख सकते हैं कि सभी जिला का नाम आपको देखने को मिलेगा। फिर यहाँ पे कुल पदों की संख्या कितनी है और रिक्त पदों की संख्या कितनी है वो आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि पटना में देखेंगे तो तेईस जो है पोस्ट है, जिसमें से बारह पोस्ट खाली है और कौन से कैटेगरी में कितनी पोस्ट है ये भी आप जरूर चेकआउट कर लेना, क्योंकि आपका जाति भी लगेगा और जो भी रिजर्व यहाँ पे सीटें हैं, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे देखेंगे अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए दो पोस्ट है, अनारक्षित के लिए दो पोस्ट है। ठीक है, जैसे कि हम पटना की बात कर रहे हैं तो इस तरह से आप अपने ज़िले के सामने, ठीक है, इसकी सभी जानकारी को चेकआउट करेंगे। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि पटना का हो गया, नालंदा का हो गया, बक्सर का हो गया, तो सभी के सामने जो है रिक्त पदों की संख्या दी गई है, कितने पदों पे भर्ती होगी, इसके साथ ही साथ कौन से कैटेगरी में कितने पदों पे भर्ती होने वाली है, इसकी जानकारी आप देख सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि पिछड़ा वर्ग महिला के लिए भी पोस्ट है, अनुसूचित जाति के लिए भी पोस्ट है। तो इस तरह से अपना जो जिलावार पदों की संख्या उसको जरूर चेकआउट कर लेना, देख लेना कि कहाँ पे कितनी भर्ती है, उसके बाद ही आप यहाँ पे आवेदन करेंगे तो बेहतर रहेगा। ठीक है, अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि और भी जानकारी यहाँ पे दी गई है, जिसको चाहें तो आप पढ़ सकते हैं। सेम जो जानकारी हमने बताया हुआ है वो जानकारी यहाँ पे दिया गया है, जिसको पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है। नीचे आएंगे तो यहाँ पे जो मैंने हाईलाइटेड कर रखा हुआ है उसी हिसाब से आपको जानकारी बता रहे हैं। सबसे पहले आपको बता दें कि आपका जो भर्ती होगा जो 2020 में इनका मार्गदर्शिका बना था उसी के बिहाफ पे आपका होगा, ठीक है, जिसमें बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जो मेंशन किए गए हैं, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। नीचे आएंगे तो आप में से काफ़ी सारे लोग कहेंगे कि हमारा जो है काम क्या होगा। काम के रिगार्डिंग हमको जानकारी दे ही दिया हुआ है कि जो भी आपके प्रखंड के अंतर्गत टोला में तालमी मरकज केंद्र है, शिक्षा सेवक का केंद्र है, उसका देख सकते हैं कि बोला गया है कि प्रतिबोधन, अनुश्रवण, प्रशिक्षण, योजना निर्माण और क्रियान्वयन का ही कार्य आपको करना होगा, जो कि जिला कार्यक्रम प्राधिकारी या फिर प्रखंड शिक्षा प्राधिकारी के आदेश मिलेगा, निर्देश मिलेगा, उसके आलोक में आपको करना होगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि संचालन हो गया, बच्चों की शिक्षा तथा महिला साक्षरता में प्रखंड की उपलब्धि कराना, नामांकन हो गया, उपस्थिति हो गया, गुणवत्ता हो गया, उनके कार्य का लक्ष्य होगा, ठीक है। बाकी और भी जानकारी दिया गया है, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। तो यही आपका काम होगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे बोला गया है कि आपका जो भर्ती होगा ना, पूरी तरह से साठ वर्षों के लिए आपका भर्ती होगा, जो तीन वर्षों पे आपका जो है ट्रांसफ़र भी होगा। देख सकते हैं कि जिला स्तरीय जो समिति के लोग होंगे उनके द्वारा आपका जो है ट्रांसफ़र होगा, ठीक है। और बाकी यहाँ पे नीचे आएंगे तो इन्होंने बताया हुआ है कि आपका जो भर्ती होगी साठ वर्षों के लिए होगी, हालांकि अस्थायी पोस्ट है, नियमित पोस्ट आपका नहीं है, लेकिन आप जो है साठ वर्षों तक काम करेंगे, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो मैंने जो ऑलमोस्ट आपको सारा जानकारी बता दिया है। यहाँ पे देख सकते हैं कि इनका जो है फॉर्म वगैरह वगैरह दिया हुआ है, तो इससे आपको कुछ मतलब नहीं है, आप जो है ऑनलाइन फॉर्म को भर सकते हैं। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि इनका नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना चाहते हैं और ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो कहाँ से करेंगे। उसके लिए सबसे पहले आप अपने कंप्यूटर के ब्राउजर में easy to net dot com search करेंगे तो आपको जो है फर्स्ट में ही easy to net dot com का ऑफिशियल वेबसाइट देखने को मिलेगा, जिसको आप यहाँ से ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आपके सामने देखेंगे तो फर्स्ट में ही आप वैकेंसी का जो है लिंक देखने को मिलेगा। हालांकि लेट से आएंगे तो यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा, तो आप अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर लेना, वहाँ पे हमने लिंक उपलब्ध करवा दिया हुआ है, जहाँ पे क्लिक करेंगे तो इसके बारे में जो है सभी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगा कि आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है चौबीस से शुरू किए जाएंगे और आठ मार्च तक जो है फॉर्म को आप भर पाएंगे, ठीक है। बाकी यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ी आपको नहीं देना है। दो सौ उनहत्तर पदों पे भर्ती होगा, बिहार के सभी जिलों के प्रखंडों में भर्ती यहाँ पे है, जहाँ जैसे कि लिस्ट मैंने आपको दिखाया, लिस्ट आप देख लेंगे। बाकी आपका उम्र इक्कीस से लेकर पैंतालीस के बीच में होनी चाहिए। आप अगर B A, B S C, B com या फिर उसके बराबर अपने स्नातक की उपाधि लिया हुआ है तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दस हज़ार रुपये जो है पर मंथ आपको सैलरी देखने को मिलेगा और इसमें किसी प्रकार की कोई भी एग्जाम नहीं होगा। जो भी आपका मैट्रिक, इंटरमीडिएट, स्नातक का अंक होगा उस पर ही मेधा सूची बनाकर आपको जॉब दी जाएगी। अब यहाँ पे आएंगे तो इनका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, शॉर्ट नोटिफिकेशन आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आप यहाँ पे क्लिक करके आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। तो शॉर्ट नोटिफिकेशन में भी देखेंगे तो वही जानकारी यहाँ पे दिया गया है। दो पदों पर भर्ती होने वाली है और बाकी आपका पोस्ट रहेगा KRP के पदों पे यहाँ पे बताया गया है। 24 से लेकर 18 मार्च 2024 के बीच में आप यहाँ पे फॉर्म को भर पाएंगे। अब यहाँ पे देखिए फॉर्म भरने का जो वीडियो है बहुत ही जल्द हम लेकर आ रहे हैं, जिसमें आपको क्लियर करके बताएंगे कि आपको जो है किस तरह से फॉर्म को भरना है। बाकी ऑलमोस्ट मैंने आपको सारा जानकारी दे दिया हुआ है, तो इस वीडियो को आप देखे हुए हैं तो प्लीज़ फॉर्म कैसे भरना है वो वाला भी वीडियो देख लीजिएगा। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप जानकारी दे दूंगा किस तरह से आपको फॉर्म को भरना है। तो लिंक हमने दे दिया हुआ है, आप चाहें तो खुद से भी फॉर्म को यहाँ से जाकर भर सकते हैं, लेकिन आपको भरने में दिक्कत आ रहा है तो हम एक नेक्स्ट वीडियो लेकर आ रहे हैं जिसमें बताएंगे किस तरह से आपको फॉर्म को भरना होगा, क्योंकि ये वीडियो जो है काफ़ी लंबा हो चुका है। इसके बाद पार्ट टू में वीडियो आएगा जिसमें आपको फॉर्म फिल करके दिखा देंगे। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है क्लियर करके बता दिया कि आप भी KRP के पदों पर भर्ती होना चाहते हैं तो किस तरह से अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो ऑनलाइन मोड में भर सकते हैं। अब इसके बाद जो है फॉर्म फिलिंग का जो वीडियो है स्टेप बाय स्टेप लेकर आएंगे, जिसमें आपको क्लियर करके बताएंगे कि आपको जो है किस तरह से फॉर्म को भरना है। बाकी इस रिलेवेंट हमने सभी जानकारी इस वीडियो में कवर कर दिया हुआ है, तो प्लीज़ वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।